वलकम फ्रेंड्स सेलफ अध्यन पर, पाइथन टुटोरिल में आगे की तरफ चलते हैं जिसमें हमने लिष्ट के अंदर कुछ फंक्शन्स देखे थे, जिसमें हम अगर लिष्ट को अपडेट करना चाहें, कुछ रिकोर्ट डालना चाहें, तो अपैंड कमांड के थू हम कर स सकते थे, इसमें एक और function है, जो है insert, इस insert function और append function में एक difference है, append by default last में हमारे जो भी number या जो भी string data है, उसको update करता है, लेकिन insert हम किसी particular position पर अपनी value को डाल के कर सकते हैं, जैसे हमने already कुछ data डाला हुआ है, my list.insert function use करते हुए, parenthesis open करने के बाद हमने लिया है 2, इसका मतलब 2 index value पर हमारी ये value 92.5 अपडेट हो जाएगी, अगर हम चाहें तो position minus में भी दे सकते हैं, और minus में क्या होगा, वो circular type चलेगी, यानि कि जो हमारा 0 position है, उससे पीछे की तरफ, यानि कि last से, right hand की तरफ से वो 1, 2, 3, यानि कि minus 3, वह से चालू होगा हमारा 0 के बाद से, minus 1, minus 2, minus 3, तो हमारा position उस जगे पर place होगा, अभी हम इसको practically देखते हैं, suppose यहाँ पर हम एक list ले ले लेते हैं, जिसमें हम कुछ data पास करा देते हैं, 12 and 13, simple हमने यहाँ पर data डाला है, L टाइप में हमने 12 और 13 देखा, अब हम इसमें insert function का इस्तमाल करते हुए, पहली position पर कुछ data डलवा रहे हैं, enter करने पर जब हम इस cell को display कराएंगे, तो आप देखेंगे, 0 पर हमारा 12 था, 1 position पर हमारा 90 अपडेट हो चुका है, और 13 हमारा last में shift हो चुका है, यानि कि यहाँ पर value अपने according हम index set कर सकते हैं, इसलिए यह हमारा mutable है, इसमें हम changes कर सकते हैं, अगर हम minus की और देखें, जो अभी हमने देखा था, तो यहाँ पर 0 के बाद हमारा minus 1 हम दे देते हैं, और minus 1 पे हम यहाँ पर 22 number को display करा रहे हैं, add करा रहे हैं, update करा रहे हैं, L हम देखा यहाँ पर, कि last से हमारा position 0, minus 1, 22 अपडेट हो चुका है, तो यह हमारा left to right चलता है, अगर negative है, वरना हमारा right की तरफ चलता है, left to right चलता है, तो यहाँ पर PDF में कुछ और भी examples हैं, इनको आप practically कर सकते हैं, और अच्छे से इन चीजों को सीख सकते हैं, next हमारा जो function है, वो है index function, index function हमारे values के index number को यहाँ पर show करता है, जैसे उपर की इस number को किस position पर डालना है, वो हम डाल सकते थे, लेकिन यहाँ पर हमारा check करने के लिए है कि किस position पर हमारा number पड़ा हुआ है, example के लिए हम यहाँ पर l.index लेते हैं, और 22 को हम यहाँ से check करते हैं, तो 22 है हमारा 0, 1 and 2, 2 position पर हमारा वो number डला हुआ है, इसके कुछ और भी examples दिये गए है PDF में, और यहाँ पर कुछ errors भी आ सकती है, वो उस case में होता है, अगर हम index value को check करते हैं, किसी particular position के लिए, जैसे एक number हमने duplicate डाला हुआ है, और हम चाहते हैं कि वो पहले जो number आ रहा है, उसको skip कर दे, तो उस case में हम यहाँ पर option use कर सकते हैं, my list जो हमने list जाते हैं, लेकिन एक number से start हो, यानि कि zero position को वो skip करेगा, और जो उसकी searching है index value की, वो start होगी पहले index से, इसी तरीके से अगर वो index value नहीं मिलती, तो उस case में हमें error मिल जाता है, यह सभी चीजे हम practically देखते हैं, यहाँ पर हम check करने वाले हैं, index value 90 की, और show हो रहा है पहले number प suppose हम एक और value डाल देते हैं, आभी यहाँ पर हम देखें, तो हमारे list में 0, 1, 2, 3, 3 value पड़ी हुई है, हम सीधे सीधे चोथे index पे एक value और डालेते हैं, 90 का, तो यहाँ पर error इसलिए आया है, क्योंकि वो index value empty है, अगर हम यह काम third index पे करते हैं, और 90 number को update कराते हैं, तो यहा already index value available है, और आप देखेंगे कि 90 number अब आ चुका है, और दो बार वो दिखाई दे रहा है, अब मैं अगर यहाँ पर index को चलाता हूँ, 90 को चेक करता हूँ, लेकिन वो चेक करता हूँ, 2 से, यानि कि 0, 1, 2, 22 से वो start होगा, तो उस case में हमारे 90 की जो index value है बात की, वो हमें य list को delete करा सकते हैं, 1 by 1 value देते हुए, अगर वो list में number exist नहीं करता, उस case में हमें error show होती है, तो आएए practically देखते हैं इसको, हमने यहाँ पर कुछ list बना दिया है, जिसमें 12, 13, 14, इस तरीके से हमने number डाले हुए है, list अगर आप देखें, तो उसमें भी यहाँ value पड़े 12 value को remove कर रहे हैं, अब अगर हम list वापिस से देखें, तो आप देखेंगे 12 value वहाँ से हट चुकी है, अगर हम remove फिर से करते है 12 value को, क्योंकि वो exist नहीं करती, तो उस case में हमें वहाँ पर errors show करेगा, उसके बाद हमारा जो function है, pop function, वो भी हमारा delete करता है, हमारी list से data को, बट वहाँ पर वो show भी करता है कि कौन सा record या number उस index value से delete किया गया है, यानि कि हमने उपर देखा था, हम सीधे वहाँ पर value देते थे, लेकिन यहाँ पर index value देते हैं, और index value से कौन सी हमारी value delete हुई है, वो यहाँ पर show कराता है, अब अगर हम यहाँ पर check करें, l.pop और यहाँ प pass करा दें, क्योंकि 1 पर हमारा data है 14 का, तो वो यहाँ पर show करा रहा है कि हमारी कौन सी value पॉप हुई है, और list में अब हमारा सिर्फ रह गया है 13 number, अगले जो function है, वो है reverse function, और यह हमारी list को एक reverse order में set कर देता है, यानि कि हमारा list है, वो हमें reverse में display होगी, उसके बाद हमार index value है, वो भी change हो जाती है, यानि कि अगर 0 पर देखें, तो अभी है 102, लेकिन अगर हम reverse कर दें, तो उस case में 0 index पर हमारा यह language पहुच जाएगा, यह practically देखते हैं इसको भी, हम यहाँ पर कुछ list में data ले लेते हैं, 12, 9 कोई नाम, और उस नाम के बाद हम कोई decimal value भी ले ले पर के बहुच के लेते हैं, उसके बाद अगर हम list देखें, तो यहाँ पर हमारा one by one सारी values list की show हो रही है, और अगर हम यहाँ पर list को reverse कर दें, तो उस case में हमारा list जो है, वो reverse order में set हो जाता है, अगर मैं list की यहाँ पर पहली index value को देखता हूँ, तो यहाँ पर हरशित ना order में set कर देता है और उसके बाद उसकी index value भी बदल जाती है अब अगर हम copy function का इस्तमाल करते हैं तो हम एक empty list के अंदर हमारी data को जो की दूसरी list में available है वहाँ से copy करा सकते हैं उसका type भी list type ही होता है इस functions को हम पढ़ने वाले हैं के बाद हम बाकी की जो functions है वो next video में cover करेंगे copy functions को practically देख लेते हैं सबसे पहले जैसे हमने यहाँ पर list बनाई थी अब एक हम empty list यहाँ पर बना देते हैं उसके बाद हमारी इस empty list में यानि की L2 में हम करावा देते हैं L.copy इसका मतलब जो भी हमारा list में data है वो L2 में चला गया है और L2 में अगर हम देखें तो वो value वही आ रही है जो हमारी L list में हमने डाली थी और इसका type भी अगर हम देखें L2 का तो वो भी एक list type का है तो यह कुछ functions हमने देखे list के अंदर आगे और भी functions के बारे में हम discuss करने वाले हैं आज की वीडियो में इतना ही बाकी के अपडेशन के लिए जुड़े रहें सेल्फ अध्यन के साथ ठैंक यू आप अबू़े जो हम गढ इसेल्छ नहीं नहीं आप प्लाव थू़ेशग झाला कि लिए रहें सहांएज़ और इसे हमिएगे बाभान आप एव झाल प्रड़ को झाल